दोस्तों, यदि आपने अपनी वीडियो को अपलोड कर दिया यूट्यूब के थ्रू तो उसके बाद आप अपनी वीडियो में एंड स्क्रीन और आई बटन लगाना चाहते हैं तो आज की वीडियो में बताने वाला हूं आप कैसे लगाएंगे। इससे पहले यदि आप जानना चाहते हैं कि यूट्यूब वीडियोस को अपलोड कैसे करते हैं तो दोस्तों इसमें मैंने इसके लिए ऑलरेडी वीडियो क्रिएट कर दिया है, आप चेक कर सकते हैं। मैं एंड स्क्रीन में इस वीडियो को दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको वीडियो को अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना है यूट्यूब डॉट कॉम और इसको इस पर क्लिक कर देना है इस प्रकार। और दोस्तों आपको उस जीमेल आईडी के थ्रू यहाँ पर लॉगिन करना है जिससे आपने अपना यूट्यूब चैनल क्रिएट किया है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना प्रोफाइल पिक दिख जाएगी, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके डेस्कटॉप साइट इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर फिर से आपको अपनी प्रोफाइल पिक पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको योर चैनल इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको कस्टम चैनल इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको एक वीडियो का आइकन दिख रहा होगा दोस्तों किनारे पे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपकी पूरी वीडियोस आपके सामने ओपन हो जाती हैं। जिस भी वीडियो में आप एंड स्क्रीन या आई बटन लगाना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको एक पेंसिल का आइकन दिखता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको वीडियो के नीचे ऑप्शन मिलता है एंड स्क्रीन और कार्ड्स का। आपको एंड स्क्रीन पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आप अपनी वीडियो के लिए एंड स्क्रीन लगा सकते हैं। चलिए यहाँ पर लगाने के लिए आपको देखिए दोस्तों यहाँ प्लस का आइकन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। और आप क्या ऐड करना चाहते हैं अपनी वीडियो में, वीडियो, प्लेलिस्ट, subscribe बटन या कोई अदर चैनल को ऐड करना चाहते हैं तो चलिए वीडियो को आप ऐड करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर देंगे। और यहाँ पर दोस्तों चूज़ स्पेसिफिक वीडियो इस पर क्लिक कर देना है थर्ड नंबर पर। दोस्तों यदि ये फर्स्ट नंबर पर रहेगा तो आपने जो मोस्ट रिसेंट वीडियो आप क्रिएट करेंगे वो ऑटोमेटिकली इस पर लग जाया करेगी। और यदि आप चाहते हैं कि जो वीडियो आपकी बहुत सारे व्यूज़ जिस वीडियो में मिले हैं वो लगे तो आप सेकंड ऑप्शन को चूज़ करेंगे। चलिए अब मैं थर्ड ऑप्शन को चूज़ कर लेता हूँ और यहाँ से वीडियो को चूज़ कर लेंगे जो वीडियो आप लगाना चाहते हैं। तो चलिए मैं वीडियो को लगा लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप अलग-अलग वीडियो, चलिए इसी पर मैं क्लिक कर देता हूँ, वीडियो पर क्लिक करूँगा और वीडियोस को यहाँ पर लगाते जाता हूँ। यहाँ पर आप ऊपर की तरफ एलिमेंट पर भी क्लिक करके यहाँ से वीडियो को लगा सकते हैं। बस आपको इसी प्रकार से वीडियो को एडिट करते जाना है। यहाँ पर यहाँ से आप प्लेलिस्ट को भी ऐड कर सकते हैं। चलिए मैं एक प्लेलिस्ट को लगा लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप इस पर क्लिक करके इसे अपनी अनुसार एडजस्ट भी कर सकते हैं, छोटा बड़ा जैसा लगाना चाहते हैं आप एंड स्क्रीन को। और उसके बाद जैसे ही आप कर लेंगे उसके बाद उसे सेव कर दीजिएगा। चलिए ये हो चुका है। अब कार्ड्स पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप जहाँ जहाँ कार्ड्स लगाना चाहते हैं इस पर यहाँ पर उस ये टाइमलाइन को यहाँ पर ले आएंगे जहाँ पर आप कार्ड लगा कार्ड लगाना चाहते हैं। और उसके बाद वीडियो पर क्लिक करेंगे या फिर प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे जिस पर आप करना चाहते हैं। चलिए मैं प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेता हूं और वीडियो पर क्लिक करके दोस्तों जो भी वीडियो को आप लगाना चाहते हैं कार्ड के ज़रिए तो यहाँ पर उस वीडियो को चूज़ कर लीजिएगा। चलिए मैं वीडियो लगा लेता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर वीडियो को ऐड कर दिया है। उसके बाद इसे सेव कर देंगे ये। उसके बाद दोस्तों एंड स्क्रीन और कार्ड्स लग चुके हैं इस वीडियो में। इस प्रकार से दोस्तों आप अपनी वीडियो के लिए एंड स्क्रीन और कार्ड्स को ऐड कर सकते हैं अपनी वीडियो में।